नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं और स्वागत करता हूं आपका Prachya Jyotish Vigyan इस चैनल पर। आज हम सभी विद्यार्थी उपस्थित हुए हैं शनिदेव के संबंध में चर्चा करने के लिए। प्रिय दर्शकों, आजकल हमारी चर्चा लग्न के संबंध में जारी है, लेकिन अब लगातार एक ही विषय पर हर दिन बात हो तो उस सरस विषय में भी नीरसता आ जाती है। तो उस सरस विषय को सरस बनाए रखने के लिए थोड़ा विषयांतर करना जरूरी है। आज शनिदेव की चर्चा करते हैं, इससे एक नई ऊर्जा मिलेगी और हमारा विषय पुनः एक बार सरस होकर के जागृत हो उठेगा। शनिदेव, आज शनिदेव से संबंधित कुछ बातें आपको बताने वाला हूं। मैं जिन भावों में शनिदेव को विशेष कष्टदायी कहा करता हूं, उससे संबंधित कुछ विशेष बातें आज आपको बताने वाला हूं। काल पुरुष की कुंडली में हर ग्रह को विभाग दिया हुआ है। जैसे काल पुरुष की आत्मा है सूर्य, मन है चंद्रमा, पराक्रम ऊर्जा है मंगल, वाणी है बुध, ज्ञान है देवगुरु, सुख है काल पुरुष का शुक्र, तो विषाद, काल पुरुष का दुख विषाद है शनिदेव। अब जाहिर सी बात है कि जो जैसा है, जन्म कुंडली जब हम अध्ययन करते हैं तो हर ग्रह का जो डिपार्टमेंट कालपुरुष की कुंडली में प्राप्त है, हमें सदैव ध्यान रखना होता है कि वो ग्रह चाहे किसी भी भाव में बैठा हो, वो कालपुरुष का ये जो प्रभाव मैंने बताया, इन्हीं मुख्य विषयों का ये द्योतक है। इन्हीं विषयों को, उन्हीं विषयों को उस ग्रह से हमें जानना होता है। तो दुख की जानकारी शनिदेव देते हैं। लेकिन ये मानव जीवन में केवल क्लेश, दुख, व्याधि, निसंदेह ये इसके मूल कारक हैं, यही देते हैं। लेकिन ये अगर देखा जाए तो प्रत्यक्ष में ऐसा दिखाई पड़ता है कि शनिदेव दुख हैं, क्योंकि वो कालपुरुष की का जो विषाद है वही है शनिदेव। तो प्रत्यक्षतः दिखाई पड़ता है कि शनिदेव दुख हैं, लेकिन असल में परोक्ष में देखा जाए तो शनिदेव मूलतः जन्म कुंडली के सर्वाधिक आध्यात्मिक ग्रह हैं। जन्म कुंडली के सर्वाधिक आध्यात्मिक ग्रहों में से एक है शनिदेव।
मंगल जैसे, राहु जैसे तमोगुणी जो पापक ग्रह हैं, वो व्यक्ति को क्या देते हैं? घोर भौतिकतावाद। अब जब कोई व्यक्ति घोर भौतिकतावाद में पड़ेगा तो वो निसंदेह पापी बनेगा। और शनिदेव जातक के पूर्व जन्मों के कर्मानुसार अत्यधिक कष्ट, इतना कष्ट कि व्यक्ति त्राहिमाम कर दे, ऐसे अत्यधिक कष्ट देकर उसके पापों का प्रक्षालन कर देते हैं, उसे निर्मल बना देते हैं। जितना ज्यादा ये व्यक्ति को दुखी बनाते हैं, जितना ज्यादा वो उसे दुख देते हैं, संसार को समझने का उस, उसकी जो प्रज्ञा चक्षु है, उसका जो नेत्र है, वो खुल जाता है। असल में केतु को मोक्ष का कारक कहा गया है। अब मोक्ष के पहले की जो घटना है वो है आत्म साक्षात्कार होना। असल में देखा जाए तो शनिदेव को मैं समझता हूं कि सर्वाधिक आत्म साक्षात्कार कराने वाले ग्रह हैं। जब तक इंसान का मन मोह और माया से टूटेगा नहीं, तब तक वो आत्म साक्षात्कार की ओर इस पथ पर अग्रसर ही नहीं होगा। तो जब उसे संसार को समझने का मौका मिलता है, और संसार को समझने का मौका कब मिलता है? जब आपके बुरे दिन चल रहे हों। मैंने अपने कार्यक्रमों में उदाहरण देकर के बताया था कि वो लोग जो आपके सामने कभी बैठते नहीं थे, अगर उनको अपने बगल में बिठाकर उनसे बिजनेस की डील डिस्कस आप करने लगें, उनसे राय मशवरा मंत्रणा करने लगें, तो समझ लीजिए शनिदेव ने डंडा घुमा दिया है। अर्थात संसार को समझने का, आत्म साक्षात्कार के मार्ग पर आगे बढ़ने का ये जो मार्ग है, इसको सुगम कर देते हैं शनिदेव। आत्म साक्षात्कार के मार्ग में सबसे बड़ी बाधा क्या है? परमार्थ के मार्ग में आगे बढ़ने में सबसे बड़ी बाधा क्या है? एक ही बाधा है, अहंकार। और इस अहंकार के प्रतिनिधिकर्ता ग्रह कौन है? मंगल। तो अगर आध्यात्मिक दृष्टिकोण से देखें तो शनिदेव और मंगल का आपस में शत्रुता इसी कारण है। यह आध्यात्मिक दृष्टिकोण है कि परमार्थ और आत्म साक्षात्कार के मार्ग में जो सबसे बड़ी बाधा बनता है वो अहम है, अहंकार। हमें कभी आगे बढ़ने ही नहीं देता और शनिदेव हमें उसी पथ पर आगे लेकर के जाते हैं। इस पथ की सबसे बड़ी बाधा मंगल बनते हैं। फलस्वरूप इन दोनों के बीच शत्रुता है। प्रिय दर्शकों, ज्योतिष शास्त्र में ग्रहों की मित्रता शत्रुता के बारे में जो बातें आपको बताई गई है, अभी कल ही कुंडली विश्लेषण के दौरान मैं बता रहा था कि कोई ग्रह किसी का मित्र नहीं, कोई ग्रह किसी का शत्रु नहीं। ये बेहद गंभीर विषय है। ये हमें केवल और केवल समझने के लिए बनाया गया है, बताया गया है। मैंने इसे तत्वों के खेल के रूप में आपके सम्मुख बहुत लंबे समय से बताता आ रहा हूं। आज आध्यात्मिक दृष्टिकोण से मैंने बताया मंगल और शनि के बीच शत्रुता का कारण बाधा उत्पन्न करना मंगल के द्वारा है, लेकिन असल में देखा जाए तो और इसमें अगर आप गहराई में जाएं तो समझ में आएगा कि ये न तो आप भी जरा सोचें और विचार करें। जब व्यक्ति, मैंने बताया कि हर एक आत्मा जब तक उस परमात्मा से मिल न जाए तब तक वो परमात्मा पूर्ण नहीं होने वाली है। यानी इस सामान्य सी आत्मा का परमात्मा में जुड़ना ये बेहद आवश्यक है। परमात्मा की आवश्यकता है, न कि एक हमारे जैसे सामान्य आत्मा की। तो ये जो ग्रह हैं हमारे जीवन में जो प्रभाव डाल रहे हैं, इनकी शत्रुता मित्रता जो आपको पढ़ाई जाती है, जो मैं भी कार्यक्रमों में बताता हूं और जगहों पर आप सुनते आ रहे हैं, ज्योतिष पूर्णतः आध्यात्म है। और आध्यात्मिक दृष्टिकोण से देखें और आध्यात्मिक दृष्टिकोण से ज्योतिष को जब आप समझने का प्रयत्न करेंगे तब आपको समझ में आएगा कि न तो कोई ग्रह शत्रु है न कोई ग्रह मित्र, सब अपने अपने तत्व से आपको प्रभावित कर रहे हैं। अब विचार करना है कि शनिदेव ये अपने प्रभाव में जब आते हैं तो व्यक्ति का अहंकार तार तार कर देते हैं, उसके अहंकार को पूरी तरह से तोड़ देते हैं। वहीं तो व्यक्ति को जब शनिदेव की साढ़े साती लगती है, ढैया लगती है, इनकी महादशा आती है और ये आपको अपना प्रभाव देना जब शुरू करते हैं तो आपके वास्तविक स्वरूप का दर्शन कराते हैं, जो आपका वास्तविक स्वरूप है। और वो कैसे होगा? विभिन्न तरह के दुर्भाग्यजनक परिस्थितियां उत्पन्न कर देते हैं जीवन काल में। ऐसी ऐसी परिस्थितियां उत्पन्न करते हैं कि ये संसार निरर्थक सा प्रतीत होने लगता है और फिर इसी निरर्थक संसार से आपका परिचय कराते हैं। अब आप निसंदेह जब सोचेंगे कि इस तरह की परिस्थिति हो तो सीधी सी बात है, ज्योतिष शास्त्र में इसीलिए इन्हें न्यायप्रिय निष्पक्ष कहा गया। जन्म कुंडली के सप्तम भाव में शनिदेव को विशेष कारक कहा गया है। जब ये किसी भी वक्री ग्रह के साथ युति बनाते हैं तो इनका बल बहुत ज्यादा बढ़ जाता है और ये अपना श्रेष्ठ प्रभाव देने लगते हैं। प्रिय दर्शकों, वैसे तो ज्योतिष शास्त्र कहता है कि जन्म कुंडली के केंद्र के घरों में एक चार सात दस, अभी अभी मैंने बताया सप्तम में शनिदेव को विशेष बल मिलता है। इसके पीछे कारण है सप्तम भाव में ये दिग्बली होते हैं। सप्तम भाव में कालपुरुष की कुंडली में तुला राशि होती है जो कि इनकी उच्च राशि है। सप्तम भाव पश्चिम दिशा है और ये पश्चिम के कारक हैं। फलस्वरूप शनिदेव को सप्तम में विशेष बल मिलता है।
अब विषय है कि ज्योतिष शास्त्र कहता है कि केंद्र में पापग्रह हो तो यह विशेष शुभ फल प्रदायक बनता है। केंद्र में पापग्रह हो तो विशेष शुभ फल प्रदायक बनता है। शनिदेव के मामले में भी ये बातें हैं, लेकिन जरा ध्यान से सोचिए और समझिए। लग्न में शनिदेव हो तो ये जिंदगी को बेहद उदासीन कर देते हैं। वैसे तो ज्योतिष को समझा जाए तो किसी भी ग्रह का अत्यंत बली होना और अत्यंत कमजोर होना दोनों ही अवस्थाओं में ठीक नहीं है। कैसे? मान लिया जाए चंद्रमा अगर अधिक बली होते हैं तो क्या स्थिति होती है? तब भी मन भटकता है, और कमजोर होते हैं तो क्या होता है? तब भी मन भटकता है। शनिदेव अगर विशेष बली हों तब भी मानव जीवन में उदासीनता की बाहुल्यता होगी, और कमजोर होंगे, पीड़ित होंगे, तब भी मानव जीवन में उदासीनता आएगी। दोनों ही अवस्थाओं में। केंद्र के चारों घरों में विशेषकर लग्न में होना तो शनिदेव का कहना ही नहीं, जिनकी कुंडली में है उनसे बेहतर कौन जानता है कि जीवन में इतने कष्ट ये दे देते हैं, इतनी परेशानी। अब लग्न में ज्यादा कष्ट क्यों? सवाल उठता है कि लग्न में आप ज्यादा कष्ट क्यों कह रहे हैं? लग्न है आप, अर्थात आपके ऊपर विशेष रूप से शनिदेव की कृपा है। लग्न में शनिदेव का होना निसंदेह आपको तो ये कंचन बना ही देंगे, सोना तो बना ही देंगे। ये विशेष रूप से आप पर दया कर रहे हैं। अब विशेष रूप से जब कोई सामर्थ्य आप पर दया करे तो जाहिर सी बात है मार्ग आस, आसान नहीं होता, और मार्ग वो भी जहां आत्म साक्षात्कार के पथ पर आपको ले जा रहे हो, वो बेहद कठिन हो जाता है। लग्न का होना, लग्न में होना इनका बेहद कठिन। शनिदेव कुंडली के अष्टम में भी बेहद कारक कहे गए हैं, मैंने इसके बारे में भी बताया आपको। यहां होना भी कहना नहीं कि ये कष्ट के चरम पर लेकर के जाते हैं। यहां क्या कष्ट होता है? आपके जीवन में कार्य क्षेत्र में इतने संघर्ष उत्पन्न करते हैं, इतने संघर्ष कि व्यक्ति त्राहिमाम कर जाए। लेकिन मैं आपको सदैव कहा करता हूं, जन्म कुंडली के पंचम भाव में ये कष्टदायी होते हैं। ये आपने मेरे मुंह से सदैव सुना होगा। ये असल में भौतिक जीवन से जुड़ा है, लेकिन अगर आध्यात्मिक दृष्टिकोण से देखें तो जन्म कुंडली के पंचम और नवम में बैठा शनि, अगर ऐसे जातक को कोई एक सामर्थ्य गुरु मिल जाए, ऐसे जातक को जिनकी कुंडली के पंचम और नवम में शनिदेव बैठे हों, ऐसे जातक को कोई सामर्थ्यवान गुरु मिल जाए तो इसमें कहीं कोई दो मत नहीं कि ऐसा व्यक्ति आत्म साक्षात्कार करेगा और जीते जी देव दर्शन करना उसके लिए सुलभ हो जाएगा। ये शनिदेव हैं, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं कि शनि का पंचम प्रभाव आप मेरे द्वारा कई बार सुने हैं, जानते हैं। ये मैं कहा करता हूं कि सर्वाधिक कष्टदायी होते हैं, सर्वाधिक। लग्न कोई भी हो, किसी भी राशि में बैठे हो, सप्तम पंचम में कष्ट देते हैं। लेकिन आज मैं आपको एक और तथ्य से अवगत करा रहा हूं कि पंचम और नवम गत शनि को अगर ऐसे जातक के अंदर तनिक भी देखिए, आध्यात्मिक जो ज्ञान है वो ऐसे नहीं होता, ये पूर्व के प्रारब्ध के प्रभाव से ही होता है। तो उसका अगर प्रारब्ध जागृत है तभी उसको सामर्थ्यवान गुरु मिलेंगे। अगर उसका प्रारब्ध जागृत है तभी वो ऐसे गुरु को पाने के पथ पर अग्रसर होगा। और अगर ऐसा व्यक्ति आध्यात्मिक पथ पर आया तो इसमें कहीं कोई दो मत नहीं कि उसे देव दर्शन संभव है। उसका, उसे, उसके लिए यह बेहद आसान है कि वो आत्म साक्षात्कार, साक्षात्कार कर ले, ये संभव है। किस भाव में बैठे हैं आपके शनि? जिस भी भाव में बैठे हों, केंद्र में बैठे हैं 1 4 7 10 में, तो आपने अनुभव किया होगा और मेरे सूत्र को आप रट रहे होंगे। नहीं रट रहे हैं तो याद कर लीजिए, होगा वही जो आप चाहते हैं, बस तब नहीं जब आप चाहते हैं। बहुत पूर्व में इस सूत्र को मैंने बना करके आपको दिया था। तब से शनिदेव के बारे में नाना प्रकार की बातें हर दिन ढूंढता हूं और आपके लिए ले आता हूं। निरंतर पिछले कुछ दिनों से लगातार मैं कुंडलियों में देख रहा था शनिदेव किस प्रकार से लोगों को रगड़ रहे हैं। आज इनकी प्रशंसा में कुछ बातें मैं ढूंढ रहा था, ग्रंथों में मिला, मैं उसको लेकर के आया। आज मैंने दो तीन आपको नई बातें बताई, मंगल और शनि के शत्रुता के बारे में तथ्य बताया। अब एक उपाय बताता हूं। शनिदेव अगर जीवन में कष्ट दे तो मेरे द्वारा आप कौन सा उपाय सुनते हैं? एक ही उपाय सुनते हैं, हनुमान जी की शरणा-, शरणागति। हनुमान जी की शरणागति के अलावा ऐसे जातक जिनको हनुमान जी कष्ट, शनिदेव कष्ट दे रहे हों, वो भैरव जी और मां भगवती काली की आराधना करके भी नवमस्त और पंचमस्त शनि वाले जितने भी जातक हैं जिनकी जन्म कुंडली में शनिदेव पंचम और नवम में हो, साथ ही साथ अष्टम में हो, नोट से करिएगा इस सूत्र को। आप चार भावों में कहीं भी शनिदेव हो तो इस बात को नोट करिए, लग्न, पंचम, अष्टम, नवम, इन चारों भावों में आपके शनिदेव हैं तो आप लिख लीजिए कि आप जूझ रहे होंगे। और अगर ऐसी स्थिति है तो आप एक काम करिए, या तो किसी एक गुरु को की तलाश करिए, गुरु को बनाइए और गुरु बनाकर के मां भगवती काली की आराधना करिए। आपके जीवन की सभी इच्छाएं शनिदेव पूर्ण करा देंगे। अगर भौतिक इच्छा है तो सभी भौतिक इच्छाओं की पूर्ति हो जाएगी। भौतिक इच्छा बेहद तुच्छ है, वो पूर्ण हो जाएगी। और या फिर भैरव जी की आराधना। अब ये दोनों के दोनों जो साधनाएं हैं ये बेहद उग्र हैं, चाहे वो मां भगवती काली की हो या भैरव जी की हो, ये दोनों साधनाएं ही बहुत कठिन हैं। इसलिए मैंने कहा सामर्थ्यवान गुरु ढूंढिए। अब सबको सामर्थ्यवान गुरु नहीं मिलेंगे, ये ईश्वर कृपा हो तभी संभव है। फिर भी कोई गुरु ढूंढिए और एक बार गुरुमुख होकर के ही तब आप मां भगवती काली या भैरव जी की आराधना शुरू करिए, आपके जीवन के कष्ट दूर हो जाएंगे। बाकी जन्म कुंडली के किसी भी भाव में बैठे हो शनिदेव, जैसे अगर ये आपके चतुर्थ में बैठे हैं, चतुर्थस्थ शनि के बारे में मैंने बहुत अच्छी बातें बताई हैं, यहाँ कारक होते हैं, भूमि भवन वाहन का सुख देते हैं, बस अकेले होने पर कष्ट हो जाता है, बुढ़ापा खराब कर देते हैं। लेकिन चतुर्थस्थ शनि भी समस्या खड़ी करते हैं और वो समस्या है कोई काम वक्त पर नहीं होने देते। सप्तमस्थ समझ ही रहे हैं, कोई काम वक्त पर नहीं होने देते, यहां से भी लग्न पर दृष्टि। आप कुंड की कुंडली के लाभस्थ हों तब भी आपके लग्न पर दृष्टि। तो ऐसी बाकी की अवस्थाओं में जातकों को जिनके जीवन काल में हर कार्य विलंबित हो रहा है, परेशान, उनको हनुमान जी की आराधना करनी चाहिए। बाकी के जो चार भाव मैंने बताए, आपको मां भगवती काली या भैरव जी की आराधना करनी चाहिए। आप इनमें से कोई उपाय करके राहत पा सकते हैं। अब बाकी के ऐसे लोग जो शनि साढ़े साती ढैया या किसी भी प्रकार से पीड़ित हैं, तो उनको एक और काम करना चाहिए। उड़द से पकौड़ा बनाइए तेल में और मध्याह्न काल में काले कुत्ते को शनिवार के दिन, मध्याह्न काल में काले कुत्ते को शनिवार के दिन ऐसा पकौड़ा, उड़द से निर्मित पकौड़ा तेल में छना हुआ कुत्ते को खिलाइए। अब कुत्ता को पसंद नहीं आएगा, मैं बहुत अच्छे से जानता हूं, तो या तो काले कुत्ते को या भैंसे को। तो शनि जन्य पीड़ा से आप देखते ही देखते राहत पा लेंगे। तो आशा करता हूं आज शनिदेव के बारे में जो जानकारी मैंने आपको दी आपके लिए आनंददायी बनेगा। ज्योतिष में शनिदेव के प्रभाव को और आप अच्छे से और गहराई से समझ सकेंगे आज के इस विषय को समझते हुए। आगे पुनः मुलाकात होगी लग्न के प्रभाव को लेकर के। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। नमस्कार।